Hello everyone, welcome in Maya Beauty World. कैसे हैं आप सब? I hope you are all doing well. आज मैं आपके सामने शेयर करने जा रही हूँ एक geleyeliner का review, साथ में मैं unboxing भी करूंगी। ये मैंने मंगाया है फ्लिपकार्ट से और स्विस ब्यूटी कंपनी का मैंने ये मंगाया है और अभी तक मैंने इसको अनबॉक्स नहीं किया है। मैं आपके सामने ही इसको देखूंगी किस तरह का ये प्रोडक्ट आया है, मुझे किस तरह का रिसीव हुआ है। और इस बात का मुझे अभी डर भी लग रहा है क्योंकि अक्सर मेरे साथ में फ्लिपकार्ट से ऐसा होता है। आप सभी बताइएगा कि आप किस किस के साथ में ऐसा होता है कि मैं फ्लिपकार्ट से कुछ मंगाती हूँ और मैं ऑर्डर कुछ करती हूँ और मुझे रिसीव कुछ और प्रोडक्ट होता है। तो मुझे इस बात का डर लग रहा है कि ये क्या मतलब geleyeliner ही रिसीव हुआ है या नहीं। देखते हैं क्या निकलता है पैकेट के अंदर। सो let's see, open करते हैं इसको। Cross the finger and let open the packet. इस तरह का ये पैकेट है जो मुझे रिसीव हुआ है और मैं इसको खोल रही हूँ आपके सामने ही। इस तरह से रैप होकर आया बबल रैप में। ये स्विस ब्यूटी का ही है, तो ये तो काफ़ी अच्छी बात है कि चलो एक चीज़ तो सही निकली। ये स्विस ब्यूटी का है, इस तरह से रिसीव हुआ है। ये यहाँ पर प्लास्टिक का रैपर चढ़ा हुआ है, इसमें बिल्कुल पैक है ये। तो मैं इसको ओपन कर लेती हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये इस तरह का मुझे रिसीव हुआ है। पैकेट काफ़ी अच्छा है इसका, कार्डबोर्ड का बॉक्स है ये, काफ़ी अच्छा पैकेट है ये। और मैं बता दूं इसका जो रेट है, मुझे मैंने फ्लिपकार्ट से ये ख़रीदा है टू थर्टी रुपीज़ का। और इसका जो प्राइस है वो मैं मुझे एक्चुअल में पता नहीं है इसका रियल प्राइस क्या है। तो इसका रियल प्राइस मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि रियल प्राइस है इसका टू नाइन्टी नाइन यानी कि दो सौ निन्यानवे रुपये का है। और इसकी जो एक्सपायरी डेट है वो भी मैं आपको बता देती हूँ साथ ही साथ, क्योंकि मुझे दिख रही है यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव यानी कि दो हज़ार पच्चीस तक ये चलेगा आपका। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी टाइम तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मेड इन पी आर सी, मैंने वैसे डिस्क्रिप्शन में इसका देखा था जब मैंने ऑर्डर किया था, तो डिस्क्रिप्शन में मेड इन चाइना लिखा हुआ था। तो ये चाइना का प्रोडक्ट है पहली बात तो। लेकिन स्विस ब्यूटी कंपनी काफ़ी अच्छी है, मैंने इसकी लिपस्टिक वगैरह काफ़ी यूज़ की है, इस आ, मुझे काफ़ी अच्छी लगी। तो इसमें दो चीज़ें एक, एक, आ, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं, किस तरह से ये आता है इसका बताया हुआ है कि इसका क्रीमी फॉर्मूला है और वाटर रेजिस्टेंस फॉर्मूला है इसका, स्मूथली ग्लाइड होता है ये। तो इसमें तीन बातों का ये क्लेम कर रहा है, लॉन्ग लास्टिंग है, स्मज प्रूफ है और क्रीमी एंड स्मूथ टेक्सचर है इसका। तो ये चीज़ अभी हम देखेंगे किस तरह का ये है। ब्रश ब्रश इसके साथ में आता है और इसमें दो चीज़ें मिलती है हमें। मैं पहले आपको पैकेट पूरा ओपन करके दिखा देती हूँ, फिर मैं बात करती हूँ प्रोडक्ट की। पहले मैं इसको ओपन कर लेती हूँ, फिर मिलती हूँ। इस तरह से ये ओपन होता है और ये इस तरह से आता है। ब्रश नीचे गिर गया है। इस तरह की डब्बी है, काफ़ी अच्छी डब्बी है ये, बहुत अच्छा कंटेनर मिला है इस तरह का।
जी, ब्रश दिखा दूं पहले, मैं ब्रश देख लेते हैं, फिर उसके बाद मैं प्रोडक्ट दिखाऊंगी आपको किस तरह का प्रोडक्ट है। जी हाँ दोस्तों, ब्रश इसका इस तरह का है, ये आप देख देख सकते हैं। मतलब एक तरफ जो है इसका एंगुलर साइड वाला जो है आईब्रो को फिल करने के लिए जो ब्रश होता है वो वाला है, थोड़ा स्टिफ है, सॉफ्ट नहीं है, मैं आपको बता दूं। लेकिन आईब्रो को फिल करने के लिए स्टिफ ही होना चाहिए थोड़ा सा, क्योंकि सॉफ्ट होता है तो उससे अच्छे से ना आईब्रो फिल नहीं हो पाती है। और दूसरा है ये लाइनर को लगाने के लिए, ये काफ़ी सॉफ्ट है, ये स्टिफ है, ये ये सॉफ्ट है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अब मैं इसको दिखा देती हूँ आपको ओपन करके। ये यहाँ से ओपन होता है, इधर से। जी हाँ, ये आईब्रो पाउडर है और यहाँ पर एक छोटा सा मिरर है जो कि यूजलेस है क्योंकि इतने छोटे से में तो कुछ नहीं हो सकता। ये इसका यहाँ पर आईब्रो पाउडर है और यहाँ पर इसको नीचे जब ट्विस्ट करते हैं तो इसमें से geleyeliner निकलता है। दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। क्वांटिटी मैं आपको बता दूं, ऊपर वाले प्रोडक्ट की क्वांटिटी चार ग्राम है, नीचे वाले प्रोडक्ट की क्वांटिटी है थ्री ग्राम। तो थ्री ग्राम ठीक है और फोर ग्राम ज़्यादा है। नीचे वाली फोर ग्राम होनी चाहिए थी, ऊपर वाली थ्री ग्राम होनी चाहिए थी, क्योंकि आईब्रो में इतना प्रोडक्ट नहीं लगता है। अब मैं इसका आपको टेक्सचर दिखा देती हूँ। पहले पहले मैं आईब्रो पाउडर का आपको दिखा देती हूँ, इसकी पिगमेंटेशन किस तरह का है। सी, पिगमेंटेशन ज़्यादा नहीं है इसलिए ये अच्छा है, क्योंकि तो ब्लैक कलर का है, ब्लैक कलर तो आईब्रो पर हम लगाते हैं तो थोड़ा सा डरावनी हमारी आईब्रो हो जाती है, तो हमें नहीं लगाना चाहिए। वैसे मैं तो यही सजेस्ट करूंगी कि आप ब्राउन कलर का या डार्क ब्राउन कलर का जो पाउडर होता है आई शेडो में होता है, आप उसी को लगा लो। लेकिन इसका जो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल ही लाइट है, तो आप इसको आईब्रो पर फिल कर सकते हैं और लाइट लाइट हाथों से अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो ये चीज़ अच्छी है इसमें, क्योंकि अगर ज़्यादा पिगमेंटेड होता तो फिर बिल्कुल लगाने लायक नहीं रहता, फिर तो आप स्मोकी लुक के लिए ही बस आप इसको यूज़ कर पाते। और हम geleyeliner देख रहे हैं। दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं, geleyeliner को जब आप लगाते हैं ना तो आप इसको प्लीज़ ऐसे ओपन करके ना रखें ना, आपको जब भी यूज़ करना हो ना तो आप बिल्कुल खोलें इसको और अपना प्रोडक्ट लें और साथ के साथ बंद कर दें, क्योंकि geleyeliner क्या होता है जल्दी से ड्राई हो जाता है, फिर ड्राई होने के बाद में ये फिर यूजलेस हो जाएगा, बहुत जल्दी ड्राई हो जाएगा। और फैन ना चलता हो तब आप इसको ओपन करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये बहुत जल्दी ड्राई होते हैं इसलिए। अब मैं इसको देख लेती हूँ किस तरह का है, दिखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये मैंने ले लिया है प्रोडक्ट। पहले मैं इसको बंद कर देती हूँ, नहीं तो ड्राई हो सकता है। और मैं इसका आपको दिखा देती हूँ, काफ़ी अच्छी पिगमेंटेशन है इसकी, बिल्कुल जेट ब्लैक है ये। सी, बिल्कुल ब्लैक है ये और स्मूथली बिल्कुल ग्लाइड हुआ है, ये क्रीमी टेक्सचर है। तो फर्स्ट पॉइंट तो इनका क्लियर होता है कि बिल्कुल ये स्मूथ है, मतलब स्मूथ ही टेक्सचर टेक्सचर इसका स्मूथ होगा, क्रीमी टेक्सचर होगा, तो ये बात तो इनकी सही है। दूसरा देखते हैं इसको कि ये स्मज करता है या नहीं करता है। Let it settle down, then after we will see how it works, it's smudge और नॉट। और ये भी हम देखेंगे कि ये वाटरप्रूफ है या नहीं है। पहले इसको सेटल डाउन होने दें एक मिनट के लिए, क्योंकि इसको साथ के साथ अगर हम स्मज करेंगे तो स्मज हो ही जाएगा ऑब्वियसली, ये तो नॉर्मल सी बात है। इसको हम देख लेते हैं, पहले थोड़ी देर सेटल कर लेते हैं। तो इसका टेक्सचर तो मैंने आपको दिखा दिया, कंसिस्टेंसी मुझे काफ़ी अच्छी लगी इसकी, क्रीमी लगी। अब मैं इसको देखूं क्योंकि अभी तो एक मिनट तो हुआ नहीं है, पता नहीं ये स्मज भी हो सकता है या नहीं हो सकता। इसको अगर मैं स्मज करती हूँ जो हमने पहले लगाया था, तो ये तो स्मज हो रहा है हल्का हल्का, क्योंकि ये तो पाउडर है। और मैं इसको देखना चाहती हूँ, अभी तो स्मज नहीं हुआ है, तो इसका मतलब ये अच्छा है। जी हाँ, ये स्मज प्रूफ है बिल्कुल। मैं इसको रब कर रही हूँ लेकिन ये रब नहीं हो रहा है। तो आईलाइनर मुझे अच्छा लगा है। बाकी मैं इसका आ, इसको मैं आज लगाऊंगी और मैं एक दो दिन बाद मैं फिर कभी मैं जो वीडियो डालूंगी तो मैं आपको इसमें बताऊंगी कि ये आ, कितने टाइम तक स्टे करता है, क्योंकि स्टेबिलिटी इसमें 24 आवर्स की लिखी हुई है, यहाँ पर लिखा भी हुआ है पैकेट पर 24 आवर्स। तो स्टेबिलिटी मैं आपको बताऊंगी क्योंकि मैं आज इसको यूज करूंगी, यूज करने के बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसकी स्टेबिलिटी पावर कितनी है। तो दोस्तों ये मेरा छोटा सा review था अबाउट दिस प्रोडक्ट। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ मेरी, अगर आपको अच्छा लगा और आपके लिए ये हेल्पफुल रही हो वीडियो, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को आप लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में आप शेयर भी कर देना। तो मिलते रहेंगे आपसे अगली वीडियो में। Till then bye bye.